एक्सेलेंसीज, मेरे सभी साथी मित्रों, सर्वप्रथम मैं SCO के कुशल नेतृत्व के लिए और कोविड 19 महामारी की चुनौतियों और बाधाओं के बावजूद इस बैठक के आयोजन के लिए राष्ट्रपति पुतिन को बधाई देना चाहूँगा। मुझे खुशी है कि हम इन कठिन परिस्थितियों के बावजूद SCO के तहत कोऑपरेशन और इंटीग्रेशन के एक व्यापक और प्रगतिशील एजेंडा को आगे बढ़ा सके। एक्सेलेंसीज, SCO में भारत के लिए यह एक महत्वपूर्ण वर्ष है। हम पहली बार एक समिट स्तर की बैठक SCO council of heads of government का आयोजन करने जा रहे हैं। इस बैठक के लिए एक व्यापक एजेंडा तैयार किया गया है, जिसमें आर्थिक सहयोग के मुद्दों पर विशेष ध्यान दिया गया है। हमने स्टार्टअप इकोसिस्टम में अपने समृद्ध अनुभव को साझा करने के लिए इनोवेशन एंड स्टार्टअप पर स्पेशल वर्किंग ग्रुप की स्थापना का प्रस्ताव रखा है। हमने ट्रेडिशनल मेडिसिन पर वर्किंग ग्रुप का भी प्रस्ताव रखा है, ताकि SCO देशों में पारंपरिक और प्राचीन चिकित्सा के ज्ञान और समकालीन चिकित्सा में हो रही प्रगति एक दूसरे के पूरक बन सके। एक्सेलेंसीज, भारत का दृढ़ विश्वास है कि इकोनॉमिक मल्टीलेटरलिज्म और नेशनल कैपेसिटी बिल्डिंग के कॉम्बिनेशन से SCO देश महामारी से हुए आर्थिक नुकसान के संकट से उभर सकते हैं। हम महामारी के बाद के विश्व में आत्मनिर्भर भारत की दृष्टि के साथ आगे बढ़ रहे हैं। मुझे विश्वास है कि आत्मनिर्भर भारत वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए एक फोर्स मल्टीप्लायर साबित होगा और SCO क्षेत्र की आर्थिक प्रगति को गति प्रदान करेगा। एक्सेलेंसीज, SCO क्षेत्र से भारत का घनिष्ठ सांस्कृतिक और ऐतिहासिक संबंध रहा है। हमारे पूर्वजों ने इस साझा ऐतिहासिक और सांस्कृतिक विरासत को अपने अथक और निरंतर संपर्कों से जीवंत रखा। International north south transport corridor, Chabahar port, अश्गाबात समझौते जैसे कदम कनेक्टिविटी प्रति भारत के मजबूत संकल्प को दर्शाते हैं। भारत का मानना है कि कनेक्टिविटी को और अधिक गहरा करने के लिए यह आवश्यक है कि एक दूसरे की संप्रभुता और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के सम्मान के मूल सिद्धांतों के साथ आगे बढ़ा जाए। संयुक्त राष्ट्र का मूल लक्ष्य अभी अधूरा है। महामारी की आर्थिक और सामाजिक पीड़ा से जूझ रहे विश्व की अपेक्षा है ये यूएन की व्यवस्था में आमूल चूल परिवर्तन आए। हमारे यहां शास्त्रों में कहा गया है, परिवर्तनमेव स्थिरमस्ति, परिवर्तन ही एकमात्र स्थिरता है। भारत 2021 से यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में एक गैर स्थायी सदस्य के रूप में भाग लेगा। हमारा ध्यान वैश्विक शासन विधि में संभावित बदलाव लाने पर केंद्रित होगा। एक रिफॉर्म मल्टीलेटरल मल्टीलेटरलिज्म जो आज की वैश्विक वास्तविकताओं को दर्शाए, जो सभी स्टेक होल्डर्स की अपेक्षाओं, समकालीन चुनौतियां और मानव कल्याण जैसे विषयों पर चर्चा करें। इस प्रयास में हमें SCO सदस्य राष्ट्रों का पूर्ण समर्थन मिलने की अपेक्षा है। एक्सेलेंसी, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सभी सुखी और सभी रोगमुक्त रहे, यह शांति मंत्र भारत के समस्त मानव कल्याण के प्रति आस्था का प्रतीक है। अभूतपूर्व महामारी के इस अत्यंत कठिन समय में भारत के फार्मा उद्योग ने 150 से अधिक देशों को आवश्यक दवाएं भेजी हैं। दुनिया के सबसे बड़े वैक्सीन उत्पादक देश के रूप में भारत अपनी वैक्सीन उत्पादन और वितरण क्षमता का उपयोग इस संकट से लड़ने में पूरी मानवता की मदद करने के लिए करेगा। एक्सेलेंसी, भारत का शांति, सुरक्षा और समृद्धि पर दृढ़ विश्वास है और हमने हमेशा आतंकवाद, अवैध हथियारों की तस्करी, ड्रग्स और मनी लॉन्ड्रिंग के विरोध में आवाज उठाई है। भारत SCO चार्टर में निर्धारित सिद्धांतों के अनुसार SCO के तहत काम करने की अपनी प्रतिबद्धता में दृढ़ रहा है। परंतु यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि SCO एजेंडा में बार बार अनावश्यक रूप से द्विपक्षीय मुद्दों को लाने के प्रयास हो रहे हैं, जो SCO चार्टर और शंघाई स्पिरिट का उल्लंघन करते हैं। इस तरह के प्रयास SCO को परिभाषित करने वाली सर्वसम्मति और सहयोग की भावना के विपरीत है। एक्सेल पर SCO संस्कृति वर्ष मनाने के लिए पूर्ण समर्थन देता हूं। भारत का राष्ट्रीय संग्रहालय इस वर्ष हमारी साझा बौद्ध विरासत पर पहली SCO प्रदर्शनी आयोजित करने की प्रक्रिया में है। भारत की साहित्य अकादमी ने रूसी और चीनी भाषा में 10 भारतीय साहित्यिक कृतियों के अनुवाद का काम पूरा किया है और मुझे विश्वास है कि अगले वर्ष भारत महामारी मुक्त वातावरण में SCO फूड फेस्टिवल की मेजबानी करेगा। मुझे प्रसन्नता है कि समस्त SCO देशों के ऑफिशियल्स और डिप्लोमेट्स ने हाल में बीजिंग में SCO सचिवालय के सहयोग से आयोजित योग कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर भाग लिया। एक्सेलेंसी, मैं एक बार फिर राष्ट्रपति पुतिन को उनके कुशल और सफल नेतृत्व के लिए बधाई देता हूं और इस बैठक के लिए उन्हें धन्यवाद देता हूं। मैं राष्ट्रपति इमोमली रहमान को अगले वर्ष के लिए SCO की अध्यक्षता करने के लिए बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं और ताजिकिस्तान के सफल अध्यक्षता के लिए भारत के पूर्ण सहयोग का आश्वासन भी देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।